नमस्कार एस न्यूज आपका सच चैनल में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के जनपद गाजिपुर में जहां सदर कोतवाली इलाके के रजदेपुर मौहला में ताजिया रखने के दौरान बैन बाजा को लेकर दो पक्षों में कहा सुनी होने लगी और देखते ही देखते मामला इतना बढ़ गया की गोली चल गई। जहां घटना के बाबत जानकारी ली वही एसपी रोहन पी बोत्रे ने बताया कि कल यानी 10 अगस्त को ताजिया रजदेपुर से उठनी है। रजदेपुर में कल ताजिया उठने वाली है यहां से दो पक्षों के बीच में बैंड को लेके कुछ नभीबाद जो है वह हुआ है एक व्यक्ति जिसका नाम शेरू है उसने और कुछ अन्य लोगों ने जिसने शेरू को भड़काया था। इन लोगों ने एक व्यक्ति के ओपर फायर किया है उस व्यक्ति को जो है नास्मताल रिफर किया किया है उसकी हालत जो है वो स्टेबल है। इन लोगों के खिलाब कठोरतम कारवाई जो है वो की जाएगी उची धाराओं में जो भी तहरीर प्राफ्त होती है उसमें मुकदमा पंजिकरित किया जाएगा और ये एंशोर किया जाएगा कि ऐसे लोगों के ओपर गैंग्स्टर के मुकदमें जो है वो पंजिकरित किया जो भी विदिक कारवाई करनी है की जा रही है अभी किरफ्तारी किसी के नहीं हुई है इसमें पहली चीज जो है उसमें टीमों का गठन जो है वो किया गया है पुलिस को जैसे ही सुचना मेले थी ततकाल पुलिस मौके पे न पहुंची थी मेरे द्वारा भी अभी मौके का न इरिक्षन जो है वो किया गया है और ततकाल जो है इसमें विदिक कारवाई की जा रही है